सीन हो गया है, इन लोग आ रहे थे। आज का ब्लॉग बढ़िया होने वाला है। Welcome back to the channel and I hope you guys are doing absolutely fine. अभी आपको धूप लग रही है 7 बजे में, लेकिन 5 बजे अलग ही ठंड लगती है। पता नहीं मेरे को वेदर का समझ नहीं रहा, गर्मी में मेरे को ठंड क्यों लग रही है 2 दिन से। गांव में एक ही चीज़ अच्छी लगती है, गद्दे पे सोने का। एक टाइम था जब हम लोग उधर नहाते थे, छोटे थे तब, अलग ही मजे आते थे उधर भी। अभी भी नहा सकते हैं लेकिन मन नहीं होता। ना जाने मैंने अब तक आपको कितने मंदिर दिखाए रह गया। अगर आपको अच्छे लग रहे वीडियोस तो लाइक कर देना। 10:15 में गेम चालू।
एक जना Mahadev कोण આવી कोई।
गोलू गोलू यूट्यूबर है,
अब क्या हुआ?
vlogging भी करेंगे, चश्मा भी है साथ में।
अब क्या हुआ?
चश्मा पहनो
मैं तो एक सेकंड
आँख पे भाई, पीछे नहीं। <laughs> पीछे पहनो आँख पे।
उल्टा चश्मा।
हाँ पहनो उल्टा।
अरे हाले नहीं।
ओ रिसोर्ट में।
माता गाड़ी फोटो माता गाड़ी।
अरे वो इन्हें टोपी नहीं चाहिए
ये किसका है? अब ना थारा बेटा।
हाँ?
चश्मा दे, मैं vlogger हूँ।
नहीं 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 नहीं
क्यों? पहन एक बार चश्मा पहन बेटा। ये बेटा भैया फोटो खींच रहे, एक चश्मा
लाओ लाओ।
चश्मा तो पहन।
एक नजर से फोन में।
नहीं नहीं।
चश्मा नहीं दोगे?
हाँ, पहन
पहनो, आंख पे पहनो ना। हाँ ये वड़ा पाव अच्छे कि सादड़ी वाले? सादड़ी वाले वड़ा पाव एक नंबर थे। ये वड़ा पाव में आपको कड़ी मिलेगी और चटनी अलग है, पीली कलर की।
और फिर मलेरिया घर घर में बांटेंगे। देख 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 कचरा यूं न कहीं फेंक, देख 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 कचरा यूं न कहीं फेंक, देख आंचल फैलाया हूँ मैं कचरा लाके।
हम सब लोग हो चुके हैं ready।
Searching for greatness in a sea of the dying and shameless, a sea of the aimless. I don't wanna be one of the nameless. I'ma wake up with the mindset that one day I'm gonna make it. And I don't think I'll be fine if I don't break my
आपको लगेगा पहाड़ आगे आ रहा है, इल्यूजन। वीडियो में अच्छे से पता नहीं चलेगा, रियल में देखोगे तो होता है ऐसा कभी कभी।
limitations. Don't try to stop me, I exist to write my own story. I'll make a decision if I want some peace or if I want the glory. Yeah, don't want a life that is complacent or possibly boring. I just want a life that is worth every day exploring.
My whole life I just wanted someone who would notice me.
My whole life
आजू बाजू रहती 2x2 का रोड और 2x4 की तो इधर गाड़ियां चलती है और इधर नेटवर्क भी नहीं मिलने वाला। मैं, मेरे मामा मामी और छोटे सरकार, मम्मी पापा, हम 6 रिक्शा में आए और बाकी के जो 3 है, मैं दूसरे मामा और मैं दोनों भाई, उन लोग स्कूटी पे आ रहे।
I just wanted to be somebody to be. Yeah, I just wanna be great. Yeah, I just wanna be great.
अभी 11:30 हुए, हम लोग जहाँ से आए Sheoganj से, उधर से इधर तक आधा घंटा लगता है, 12 किलोमीटर है और 700 रुपया कह रहे थे, हम लोग 500 में आ गए। 2 वे का 500 rupees.
Yeah, I just wanna be great. Yeah, yeah.
हम पहाड़ियों में बसे हुए एक और मंदिर में आ चुके हैं और ये बंदरों के लिए जाना जाता है खास ही। And this temple is dedicated to Hindu god Shiva. इधर के बंदर काफी खतरनाक है, मोबाइल और छीन लेंगे अगर शूट करूँगा तो मैं ज्यादा आपको बताऊंगा नहीं। बैग और भी छीन के ले जाते हैं। हाथ में अगर आप लोग प्रसाद भी ऊपर लेके जा रहे हो तो एक छड़ी रखना पड़ता है, लकड़ी अपने साथ। आप लोग देख सकते हो लाइन से सीढ़ी पे बैठे, पूरी फौज लेकर बैठे। मैं अपने भाइयों के लिए रुका हूँ, बाकी मामा और सब ऊपर चले गए, पापा मम्मी सब ऊपर चले गए। हमें बादशाह ने बताया कि 500 से 600 बंदर हो गए इधर तकरीबन। और इन्होंने ये चीज अच्छी की है, इधर छपड़ा लगाया, पहले छपड़ा नहीं था इधर। अगर आप लोग दोपहर को आते तो धूप में पूरा सीढ़ी ऊपर चढ़ना पड़ता। ऊपर आपको और दिखाऊंगा, बॉडीगार्ड जैसे बैठे हुए, जाने भी नहीं देंगे। हमारी छोटी सरकार बहुत डरती है बंदरों से, आपको बताऊंगा। ऊपर वो चले गए। 12 बज चुके हैं, अभी हम लोग चढ़ना स्टार्ट करेंगे। आ गए भाई लोग भी। एक्टिवा किसके उठा के लाए, क्योंकि वाइट नहीं लग रही है।
हमारे भाई भाई रिटायर्ड इंजन हो गए हैं।
क्या हुआ पड़िया हल्दी ने किकन पड़िया, क्या हुआ?
कुतरो आया ऊपर आगे गाड़ी स्लिप गया।
केरो हालतो रहो कुतरो। ओ ओ ओ तो रे फक भाई, कन्नी गाड़ी लाई या
तू जा
ऑपरेट है।
राखी गुटका लो ना बता दी।
हाँ इंजर्ड हो गए, पाव हाथ तोड़ के आ रहे। सीन हो गया है, इन लोग आ रहे थे तीनों, स्कूटी के बीच में कुत्ता आया, पूरा गंदा स्लिप हुआ इन लोग, पैर में लगी है, हाथ पे लगी है।
मामा के भी हाथ में लगी है और गटे हाथ में इस लगी क्या?
लागी।
मामा और मैं भाई इंजर्ड हो चुके हैं। ये भैया बच गए, इनको कहीं नहीं लगा। भाई शी भाई बहुत गंदा दर्द हो रहा होगा। बोलते इधर 251 स्टेयर्स है, लेकिन मेरे को उससे ज्यादा लगता है। मंडे को आप लोग आओगे तो बहुत पब्लिक आपको दिखेगी। मैं मंडे को नहीं आया, आज थर्सडे इसलिए पब्लिक कम है। सेफ लैंडिंग की है गिरने के बाद।
तू नीचे का करतो तो रे सुनी की
मैं बैठा तो वास्ते। हाँ इला इला थंबनेल टाइटल मालियो ने पूरा पैंट वैंट वाट लग गई थी।
हाथ बताओ
राइडिंग
ये पैर
वहाँ का इधर रोड इतने सस्ते कच्चे हैं कि आप लोग स्लिप खा के गिर सकते हो। 12:15 हुआ है, पहुंच ही गए हम ऑलमोस्ट। 10 मिनट लगता है मुश्किल से 250 सीढ़ी चढ़ने में। अगर ब्रेक ले रहे हो तो 15-20 minute. You want to see real Rajasthan. ऊपर रिएक्शन रिकॉर्ड करके बाकी लोगों का जब मालूम पड़ेगा इन लोगों का Accident हुआ है। हाथ पग देख पा नोरा ठोको ना Accident. तीनों पिंटू बसिया कूदिया हुआ।
मंडे लेकर पकड़ने लागी है।
हाँ
वो हलातो तो वो भाभी गयो कुतरो
जय हनुमान। हनुमान जी हमारा फोन मत छीनना, हम व्लॉग शूट कर रहे हैं। इधर पहले om namah shivay लिखा हुआ था, पूरा टाइल्स और लगा दिया है। जय श्री राम, जय हनुमान। 20 रूप भोलेनाथ के।
ये मेन temple Kambeshwar Mahadev Jii का, और ऊपर छोटा सा और एक गुफा के अंदर, काफी छोटी गुफा है। इधर से चूहे की आवाज आ रही है। इधर आपको पार्ले चॉकलेट दी जाती है।
1 2 1 1 1।
बंदरों का फेवरेट खाना मूंगफली, बंदरों से ज्यादा तो हम भी खाते हैं। 1 बज गए, हम लोग के दर्शन कंप्लीट हो गए। ये मेरी पूरी फैमिली दर्शन करने हम लोग आए थे। हाय बोलो सब लोग। <laughs> मंदिर में आओ, थोड़ी देर बैठो, भक्ति करो, अलग ही आनंद और सुकून मिलता है। अभी मजा आएगा जाते टाइम जब बंदर को हम लोग मूंगफली खिलाएंगे, आप लोग मजे देखना तब। ये हमारी छोटी सरकार बहुत डरती है बंदरों से। <laughs> आप लोग ये उतरने के टाइम या चढ़ने के टाइम वो सीढ़ी भी यूज कर सकते हो। उधर एक बनी है, ये पूरा इधर से उधर तक पूरा जवाई डैम है, पीछे वाला इलाका उसके। सब पैरा डाल के बैठे हुए, इनको मालूम है जो भी दर्शन करके आते हैं उनके पास माल तो रहेगा। <laughs> बंदरों की नाकाबंदी। छोटे सरकार की मजे देखो अभी आप। <laughs> ऐसे ही मैं भी डरता था जब छोटा था। एक बार आप हाथ में उनके मूंगफली दोगे आपका पूरा डर गायब हो जाएगा। एक डालो सब आ जाएंगे भाई। पूंछ देखो भाई, एक पैर पड़ गया तो खत्म। भाई मैं खुद फिसलने वाला था, मामा वापस इधर पानी से गिरे। आज पता नहीं क्या सीन हो रहा है, लेकिन सब फनी हो रहा है। बंदर भी लाइक खाना दो जब भी तुम्हें आगे भेजेंगे, वरना नहीं भेजेंगे भाई। जैसे टोल नाका पे टोल लेते इन लोग, बंदर इधर से खाना लेते। ये देखो बंदरिया और उसका बच्चा कैसे इन लोग साथ में लेके घूमते हैं।
हेडक्वार्टर सब अंदर डेरा जमा के बैठे। ये देखो भाई सब आए गए, सब एक एक करके उधर से।
हाँ।
मेरा हाथ पकड़ लिया एक बंदर ने, बाकी बंदर मेरे हाथ से पूरी मूंगफलियां ले रहे। अभी हवा कितनी जोर से चल रही है और पूरी मिट्टी उड़ रही है। बंदर देखो टोपी उड़ गई। <laughs> ओ भाई टोपी पूरी आगे तक बंदर के पास चली जाती तो। इतनी तेज हवा चल रही थी, टोपी उड़ गई। अभी हम लोग इधर से नीचे जा रहे हैं भोजनालय में खाना खाने। उधर एक ही स्पेशल चीज मिलती है, Rajasthan की स्पेशल चीज। आप लोग बताओ क्या Rajasthan का स्पेशल है, कमेंट करके बताना। पूरा जिगजैग है देखो सीढ़ी। पहाड़ों पे जो मूर्तियां मंदिर बनाए, कलाकार कारीगरों को सलाम है, कैसे उन्होंने बनाया, क्या कारीगरी है उन लोग की। शेप अलग अलग तरह की, इतनी इतनी मूर्तियां पिलर्स के अंदर। ये हेडपम्प पहले इधर से ही पानी भरा करते थे हर जगह। अगर आप लोग इधर आओ तो ये धर्मशाला है और एक और आगे भी है, स्टे कर सकते हो आप लोग। ये तो सब मंदिर बनाने के बाद रास्ते बनाए। पहले तो पूरी जगह इसे जो पीछे आपको पहाड़ दिख रहे, पूरा पहाड़ी पहाड़ थे, इतने बड़े बड़े पहाड़। और आपको क्या लगता है बंदर हम लोग से स्मार्ट है, हम लोग से इंटेलिजेंट है। इधर पानी का प्याव रहता है, उधर नल खोल के ऐसा मुंह लगा के पीते और नल वापस बंद भी करते हैं। हाँ, इंसानों जैसे नहीं कि खुला छोड़ दे, पानी भी वेस्ट नहीं करते। जब मैं पहले आया था इधर मैं देखा था नल खोल के पानी पीते बंदर, इधर वापस नल भी बंद करते हैं। भोजनशाला एंड बगीचा, खाना खाओ बाद में गार्डन में मजे करो। श्री Kambeshwar Mahadev भोजनालय व बाल उद्यान।
This is a statement to appreciate all that is vacant. It's just for the taking.
इधर से गार्डन उस साइड। एक कूपन का 30 रुपए रहता है, अनलिमिटेड दाल बाटी मिलता है और गट्टे का सब्जी। बाकी मेन सब लोग को इधर लाडू चाहिए रहता है, लाडू आता है पूरा घी वाला मस्त, वो 10 रुपया और उसका एक्स्ट्रा लगता है, तो टोटल 40 रुपया। आज लाडू नहीं है।
And if you make up your mind, you can take it. I'm never complacent, I would work in a mansion or basement, yeah. There's no replacement for persistence, it's a patience, yeah.
इधर आपको मिलता है रोटा, ककड़ी, दाल और पूरा लाल मिर्ची का चटनी। खाना बढ़िया था, रोटे भी सॉफ्ट थे, नहीं तो हर बारी जब भी आते हैं कड़क रहते एकदम। और कूपन में चार्ज इंक्लूडेड नहीं रहता, आपको वो अलग से 10 रुपये का लेना पड़ेगा। और पापड़ भी एक ही बार मिलेगा, अगर दूसरी बार लोगे तो उसका भी चार्जेस अलग से है। मतलब 30 रुपये का कूपन ओवरऑल अगर आपको लड्डू और छाछ चाहिए तो 50 रुपये में पड़ता है। बाकी दाल भी तीखी और सही था खाना। अभी भाई रिक्शा में आएगा, इधर से मैं और मामा स्कूटी पे जाएंगे, हम लोग सीधा जाएंगे दुकान पे, दुकान से सीधा घर पे। बाकी शाम को आपको बताऊंगा किधर घूमेंगे, फोन में रख दूंगा बैग में, क्योंकि मैं आते वक्त देख लिया इन लोग जैसे गिरे, रिस्क नहीं लेना है मेरे को जरा सा भी। रास्ता भी काफी बेकार है इधर, इसलिए हमें कुछ दोस्त मिले इधर। कहाँ से आए हो आप?
जाखोड़ा।
आपका नाम जानना चाहेंगे?
राहुल वैष्णव।
और आप? Thank you.
भाई अंदर आ गई है।
<laughs> हाँ, इधर गाय इधर भी आती है और ऊपर जहाँ हम लोग गए थे कामेश्वर जी, उधर भी सीढ़ी चढ़ती है। इस बार आपको ये सब सीन दिखे नहीं। भोजनशाला का आपको टाइम बता देता, सुबह 10:30 से 3 बजे तक दोपहर के, और then शाम को खुलता है 5:30 से 8 बजे तक। और ये भी मंदिर 8-9 बजे तक ही खुला रहता है, उसके बाद लोग आते नहीं है क्योंकि फिर भोजनशाला भी बंद होता है। और दूसरी बात, इधर भी शेर और आते हैं ऐसा बोला जाता है। ये देखो कैसे अपने बच्चे को लेके जा रहे। छाछ सही नहीं था, थोड़ा खट्टा टाइप था, बेकार था, पता नहीं। और रोटा भी आप लोग आपकी कैपेसिटी के हिसाब से लेना, 1-2 में आपका पेट फुल हो जाएगा। झूठा फेंकना इधर मना है।
यहाँ पे जो है शिव मंदिर Kambeshwar Mahadev, यहाँ बहुत श्रद्धा और सुमन से लोग आते हैं, दर्शन भी करते हैं।
हाँ अच्छा, कितने लोग आते होंगे रोजाना?
रोजाना सोमवार और रविवार के दिन कम से कम 1000 से 1200 डेली आते हैं।
अच्छा, श्रावण।
सावन महीने के अंदर पूरा 24 घंटा चालू रहता है।
हाँ,
और शिव का, भोलेनाथ का, ये त्रिलोकीनाथ का इतना
बाकी हाँ हाँ
परिचय
पावरफुल है, प्रकृत है, और जो भी मन्नत मानते हैं वो कभी पीछे नहीं हटी आज तक।
हाँ हाँ, पूरी। अच्छा
ये कामेश्वर धाम पूरा ये पहाड़ी इलाका यहाँ से लगाकर ठेठ रेलवे फाटक तक ये पूरा एरिया इन्हीं का ही है।
अच्छा,
कामेश्वर जी Mahadev के हाथ में है पूरा, जवाई बांध से लेके यहाँ
समझा।
पूरा ये रेलवे फाटक के इस तरफ जितना भी है ये भोलेनाथ के मंदिर का ही है।
पूरा भोलेनाथ। आपका नाम?
दिनेश पर्वत गिरी शाम को आते हैं, कभी 7 बजे भी चीते भी आते हैं और भालू भी आते हैं।
और शेर आते इधर बोलते के? हाँ हाँ, अच्छा, भालू भी।
भालू का तो कोई ठिकाना नहीं रहते, वो तो 7 बजे 7:30 बजे आ जाते हैं।
हाँ, अच्छा अच्छा, हाँ
पानी के हिसाब से, पानी है नहीं ऊपर तो बेचारे ये भी जीव है तो पीने के लिए तो आएंगे।
हाँ, सही बात है।
पूरा झुंड आता है, उनके बच्चे वगैरह सब आते हैं शाम को 7:30 बजे।
अच्छा
ये थोड़ा बहुत ख्याल रखना पड़ता है।
अच्छा,
आम पब्लिक चलती हुई तो उनको नुकसान करते हैं।
अच्छा, जब धुना चालू होता है
हाँ,
शाम के टाइम में धुना चालू होता है तो कोई भी जीव जंतु, शेर, चीते, भालू वहाँ पे नहीं आते अग्नि को देख।
हाँ, अच्छा, हवन रहता था।
दूर अग्नि के पास आते ही नहीं है, वो धुना चालू रहता है ना, तो बोले सारी रात सो जाओ, आपको वहाँ से दूर से उनको सुगंध आ जाएगा वहाँ धुना चालू है, तो वहाँ नहीं आएंगे, वहाँ से भी नहीं।
अच्छा, हाँ हाँ हाँ, अच्छा, हाँ, अच्छा, Thank you.
Okay, क्या नाम है?
मैं मनीष।
नहीं।
हाँ, ये 3 महीने से इधर रहते हैं, लेकिन जो भी इन्होंने कहा सच था। बाकी भालू का मेरे को नहीं लगता, हो भी सकता है। इधर पानी पीने के लिए कहाँ आते हैं वो भी मेरे को मालूम नहीं, क्योंकि इधर कोई तालाब और है नहीं। बाकी एक बात इधर मेरे को अच्छी लगी Rajasthan में, पब्लिक रिएक्शन मेरे को बहुत देखने को मिला है, बहुत। ये पूरा गार्डन है, खाने के बाद चिल करने आपको आना है तो आप आ सकते हो। एकदम अंदर जाके उधर हम लोग ने एक बार फोटो खिंचाए थे। पार्टनर्स के साथ आ रहे हो तो आप लोग जा सकते हो उधर। झूले में बैठने में अलग ही मजा आती थी बचपन में। उल्टा सीधा,
सीधा।
रुक रुक, सही से बैठ, सही से बैठो, मैं घुमाता हूँ।
नहीं, बस बस बस।
ज्यादा तेज नहीं है।
नहीं खाया है वो भी निकल जाएगा।
अरे छोड़। <laughs>
घूमना नहीं है, चलो तेज।
झूले के लिए अलग ही भागते थे हम भी जब छोटे थे। जैसे सीट खाली होती थी उधर ही खड़े रहते थे। टूटे हुए थोड़ा।
बस बस। अरे और मत चलो, मुझे डर लगता है ना, आप तो बताइए।
इधर देख,
अरे बस बस।
हाल चलते में कूदोगे?
नहीं, आप लोग आप मत चलो।
<laughs>
अरे मत चलो।
In this life, I wanna be soaring, to feel sun in.
ये पीछे में अरे
कुत्ता।
बस बस बस, ओ नहीं आपसे मारूंगा नहीं।
ताली।
बस बस बस
<laughs> एक्टिवा 5G, चलो ट्राई मारते आधा घंटा इधर से घर पहुंचने में। अभी 6 बज चुके हैं, आके हम लोग सीधा सो गए थे। मैं स्कूटी से आ रहा था तब हम लोग ने 10-15 मिनट का हॉल्ट लिया था बीच में, क्योंकि कंटिन्यू धूप में स्कूटी नहीं चला सकते, इतनी धूप, और Rajasthan में तो बिल्कुल भी नहीं। और बाकी अभी मेरे को मालूम पड़ा कि इन लोग गिरे कैसे थे, बीच में कुत्ता है वो बात ठीक है, लेकिन जिससे हम लोग लाए थे उसका एक्टिवा ही पहले से खराब था। राइट ब्रेक जैसे हल्का सा 5 की स्पीड पे भी दबा रहे थे ना, पूरा फिसल जा रहा था। इसलिए हम लोग तो सेफली आए धीरे धीरे चला के। लेकिन अगर आप लोग कभी भी किधर भी जा रहे हो चला के एक बार देख लो ब्रेक और सब कुछ ठीक है कि नहीं। बोलते हैं ना किस्मत अच्छी हो तो कुछ भी नहीं होता। भाई और मामा को लगा, लेकिन बड़े भैया थे उनको नहीं लगा, वो कूद गए।
इंसान कूदता भी है तो भी उसको लगता है, लेकिन वो सोचो कैसे <laughs> कूदे क्या मालूम। और इधर 5-6 बजे में सब नाश्ता लाइक कचौड़ी तो बंद हो ही जाती है। और कचौड़ी अगर मेरे को आपको बतानी है तो मेरे को जो टाइम पे भूख नहीं है वो टाइम पे भी मेरे को खाना पड़ेगा, लेकिन हाँ खाने के बाद आप लोग और खाते ही रह जाओगे, ऐसी कचौड़ी है इधर की। कल लास्ट एक दिन है और तो रात की ट्रेन है हम लोग की, तो कल जो भी सामान लेना है वो लेके। पेन बहुत गंदा हो रहा होगा भाई को, क्योंकि उसको इधर लगा, घुटने पे भी लगा, घर पे आके देखा तब मालूम पड़ा। और बाकी पैर छीला सबसे ज्यादा उसको लगा क्योंकि वही चला रहा था। बाकी आप लोग मुझे बताओ कि आपको vlogs पसंद आ रहे कि नहीं आ रहे। अगर आ रहे तो Like कर दिया करो बिना बोले, और सब्सक्राइब भी कर दिया करो। इंस्टाग्राम पे भी फॉलो किया करो, उधर मैं सारी अपडेट्स देते रहूंगा। ये मेरी साइकिल लाल वाली, जो कि थर्ड में शायद हम लोग ने ली थी, कुछ थर्ड से भी शायद पहले होगी। ये सीखने के लिए लिया था। इधर जो दो व्हील्स रहते हैं आजू बाजू, तो वो जब लगा के चलाता था तब हम लोग मलाड में रहते थे, तभी मेरे को आती थी। और बिना व्हील्स के ना मैं भाई को आती थी और मैं गिर जाता था। तो फिर धीरे धीरे हम लोग ने सीखी। बाद में इधर जब आ रहे थे तो पूरा खुलवा के इधर लाया था। ये साइकिल पे ही सीखे साइकिल चलाना। उसके बाद एक दो बार ये चलाई थी, भाई पीछे से छोड़ देता था, फिर ये सीख ली। ये साइकिल भी पूरी अभी तो बेकार पड़ी है, ना जाने इसको भी कितने साल हुए रहे, 15 साल तो ऊपर। आज का ब्लॉग इधर ही एंड करना चाहिए मुझे, या फिर कुछ करता हूँ अलग कर्तव्य मैं।
मजा आता है ना यार ऐसे करने में।
फेंक दिया। गाड़ी चलाओ तो हमेशा गॉगल्स पहन के चलाया करो, क्योंकि धूल मिट्टी उड़ने से वो बचाता है आंख में। बाकी हम लोग ने ब्रेक इसलिए लिया था क्योंकि दोपहर थी, धूप इतनी थी और लू चल रही थी, और इतनी गर्म में पूरा रुमाल भी बांध के मैं तो चला रहा था। दोपहर को Rajasthan में आप लोग गाड़ी ना चलाओ तो वही ठीक होगा, कोई और टूर्स या व्हीकल्स को प्रीफर करो। इसको खोल के भी खा सकते हो, अंदर सिंग रहेगी। मैं तो ऐसे खाता हूँ छिलके के साथ, और मजा आता है। लोग बोलते बंदर है, जानवर है तू तो पूरा। अभी जा रहे खाओ गली Sheoganj का फास्ट फूड ट्राई करने के लिए। अभी मैं इधर आया हूँ हनुमान फास्ट फूड, जो कि स्पेशली बर्गर के लिए जाना जाता है, चाउमीन बर्गर। तो इधर का बर्गर ट्राई करते हैं। भीड़ लगती है यहाँ पे।
Side when it's pouring, and I'll fight till anxiety is foreign. I'm so sick of my mind's extortion.
My whole life I just wanted someone who would notice me. My whole life I just wanted to be somebody to be.
ये 20 वाला, अगर 25-30 वाला लोगे तो क्वांटिटी नूडल्स की ज़्यादा आएगी और कुछ नहीं। जितना उन्होंने बर्गर बनाया सब 2 मिनट के अंदर बिक गया, और जितने कस्टमर खड़े थे उसके हिसाब से उन्होंने बनाया और किसको भी कम नहीं पड़ा। और बर्गर काफ़ी बढ़िया था। जो 30 वाला बर्गर अभी देते हैं इन लोग, वही पहले 20 में ही मिलता था, उसकी क्वांटिटी भी ज़्यादा होती थी, अभी वही कम कर दिया गया है। मेंदू वड़ा और वड़ा पाव भी इधर बढ़िया मिलते हैं। कल मैं सुबह जल्दी आऊँगा और वो भी आपको दिखाऊंगा, वो भी टेस्ट करेंगे, क्योंकि शाम को इधर बंद हो जाता है जल्दी, सुबह सुबह ही रहता है वो सब।
Yeah, I just wanna be great. Yeah, I just wanna be great. Yeah, I just wanna be great. Yeah, yeah, I just wanna be great. Yeah, I just wanna be great. Yeah, I just wanna be great. Yeah.
Burger खाने के बाद कुल्हड़ वाली गरम गरम चाय खाओ गली के इधर ही, एक नंबर कड़क। आप लोग को लगता है कि vlogger की लाइफस्टाइल इजी है, वीडियो बनाता है, कहीं पर भी घूमता है, लेकिन नहीं, मेन vlogger के लिए उसकी नींद ज़रूरी है। उसको अगर अच्छी नींद नहीं मिली तो पूरा व्लॉग करने में काफ़ी दिक्कत होती है। मैं भी इसलिए ज़्यादातर एडिटिंग और नहीं करता, इतना ट्रैवल कर रहा हूँ तो पहले मैं अपनी पूरी नींद करता हूँ। तो बस आज के लिए इतना ही काफ़ी रहेगा। If you enjoyed this vlog, WhatsApp reason like कर दो, इस यूट्यूब चैनल पे नए हो सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दो। मैं मिलता हूँ आपसे कल किसी एक और नए धमाकेदार व्लॉग में। तब तक के लिए bye bye, take care and peace out. इसको मैंने ये पता नहीं 5-6 साल पहले दिया रहेगा Redmi 3S, अब तक वैसे के वैसे कंडीशन में।
कुछ भी नहीं हुआ अभी तक।